इस पृत्वी पर सबसे उन्नत प्राणी है हम मतलब मनुष्य। हम लोगों ने अपनी आविशक्ताओं के अनुसार इस पृत्वी की सनरचना की है। दुर्गम पहाडों से लेकर गहरे अशान समुद्र, घने जंगलों और विशाल अनंत महा आकाश आधी तक को वसमे कर विज्ञान और प्रयुक्ति के माध्यम से हमने रास्ता तयार किया। इन सब के बावजूद भी हमारे जीवन में घटने वाली उतार चड़ाओं को क्या हम नियंत्रित कर पा रहे हैं? सुख के नाव पर बैठे बैठे कब दुख के काले घने अंदकार हमारे जीवन में प्रवेशकर जीवन को तहस नहस कर जाते हैं क्या इसे हम पहले से कई तरह की गंभीर समस्याओं से भरी हुई है. इसलिए हम सब कुछ न कुछ समस्याओं को साथ लेकर अपना जीवन यापन करते हैं. एवं लगातार सोचते हैं कि और कुछ दिन के बाद ही इस समस्या से मुक्ति मिल जाएगी. समय अपने निया मानुसार चलता ही जा रहा ह लेकिन कभी ये सोचा है कि महान करुणा में परमेश्वर की स्रिस्टी में ऐसा कोई मुल्यवान द्रब्य है जो मजबूती से पकड़ कर रख सके जिसकी वज़े से बड़ी ही आसानी से जीवन के रास्ते में आने वाली भयानक खत्रों को हटा सकती हैं. इसलिए उन्होंने इस प्रकृती में ऐसी बहुत से ईश्वरिय शक्ती संपन द्रब्य दे रखे हैं जिसके माध्यम से हम हमारे जीवन में आने वाले खत्रों से बड़ी ही आसानी से मुक्ति पा सकते हैं. ऐसा ही एक अमुल्य द्रब्य है पंचमुखी रुद्राक्ष. परम शक्ति शाली देवादी देव बाबा भोले नात की अति प्रिय और पसंदीदा बिज है रुद्राक्ष. सनातन हिंदू धरम ग्रंत और शिवा पुराणों में कहा गया है कि केवल इस रुद्राक्ष को धारन करने के कारण महादेव अति शक्ति शाली तेजस्वी एव ज्यानी पुरुष हुए हैं इसलिए यह पंचमुकी रुद्राक्ष देवादी देव महादेव की भक्ति और आशिरवात को दर्शाता है मानव कल्यान के लिए रुद्राक्ष का अस्तित्व एवं भूमिका कई वर्षों से ग्रंतों में उल्लेखित है यह पंचमुकी बाबा भोलेनात के पंच रूपों के महत्व की उपलब्दी होती है एक सादुबावन ने मुझे रुद्राक्ष धारन करने की सलहा दी मैंने सोचा पत्थर की जगार रुद्राक्ष पहनू लेकिन मेरे पास और कुछ चारा नहीं था और यह पंचमुके रुद्राक्ष ओ क्या खहू आप लोगों को बाबा भोलेनात की अपर क्रिपा से मुझे 15-20 दिनों के अंदर लाब होना शुरू हो गया असल में हम सबको भगवान की अशिरवाद पूर्ण एक रक्षा कबच की जरूरत है यह पंचमुकी रुद्राक्ष ब्रेसलेट हमारे जीवन की रक्ष कितियां आजाती है कि जब एक ही पल में हमारे जीवन से हसी और सुक सब चला जाता है कारोबार में नुकसान नौकरी नहीं मिलना ग्रहस्थी में अशांती विवाह नहीं होना विवाह तूट जाना परिक्षा में आशापुर्ण फल नहीं मिलना अभाव होना शारीरीक रो हम जीवन जीना भूल जाते हैं जनकल्याण की बात सोचकर एवं दुख दुर्दशा से मुक्ति दिलाने के लक्ष्य हेतु हमारे अनुभवी जोतिश मंडली और विशिष्ट धर्म ज्यानियों ने मिलकर बनाया है ये पंचमुखी रुद्राक्ष ब्रेसलेट और माला परमेश्वर देवादीदेव महादेव के आशिर्वाद भराये ब्रेसलेट और माला शास्त्रों की सहमती से और विशेश शक्तिशाली मंत्रवल से बना हुआ है पंचमुखी रुद्राक्ष में देवादीदेव महादेव के पांच रूप उपलब्ध हैं इसलिए ये रुद्राक्ष के माध्यम से इनसान को बाबा भोलेनात की आशिर्वात प्राप्त होती है यह रुद्राक्ष धारण करने से इनसान के जीवन में हर तरह के लाब और सफलता मिलती है पांच मुखी रुद्राक्ष इनसान के माइंड, बोडी, सोल, अर्थात, शरीर, मन और आत्मा को शुद करके एस सही दिशा में ले जाते हैं पंचमुखी रुद्राक्ष की महिमा और उपकारिता अनेक तरह से है अब हम आपके सामने इस रुद्राक्ष का विवरण देंगे इसलिए मैंने हाजिर किया है विशिष्ट पंडित और सनातन हिंदु धर्म के ज्यानी आचार्य रामानुज महराज जी को हमारे इस कारेक्रम में आपका स्वागत है नमस्कार हमारे साथ इस समय मौजूद है अनेको दर्शक पर्दे के उस पार उन लोगों की तरफ से मैं ये जानना चाहती हूँ के ये रुद्राक्ष असल में है क्या रुद्राक्ष असल में एक फल का बीज है आप ये कहना चाह रहे है कि ये एक फल का बीज लेकिन इसकी स्पिरिच्वालिटी या आध्यात्मिक्ता किस कारण से उपलब्ध होता है इस प्रश्न का उत्तर जानने के लिए हमें बहुत पुरातन युग में जाना पड़ेगा असल में हमारे परम अराध्य देव आधी देव महादेव जी का अतीप्रिय है ये रुद्राक्ष शिव पुरान में उलेखित है कि महादेव मनुश्यों के दुख दुरदर्शा से व्यतित होकर उनके कल्यान और सबुद्धी जागरन के लिए वो ध्यान पे बैठे थे कई वर्ष बीट जाने पर उनकी आखों से जो आशू निर्गित हुए वही आशू से जन्म हुआ इस रुद्राक्ष का इसलिए रुद्राक्ष के अंदर एश्वर्य शक्ति दिखाई देती है इसके इलावा महादेव के रुद्र रूप के अंदर कलागिनी अवतार के अभुशन में बहुत सी रुद्राक्ष की मात्रा देखी जाती है इसलिए ये रुद्राक्ष देवादी देव महादेव जी का आशिरवाद पूर्न द्रव्य है इसका उप्योग करने के कारण मनुष्य को सीधे सीधे उनका आशिरवाद मिलता है और मिलता रहेगा एवं उसी मनुष्यों के जीवन में आने वाली कोई भी विपत्ती, कोई भी बाधा से उन्हें मुक्ती मिल जाएगी पंचमुखी रुद्राक्ष मानव कल्यान के लिए सबसे कारेकर माना जाता है इसका कारण क्या है? पंचमुखी रुद्राक्ष में कुछ ऐसी एश्वरिय शक्तियां हैं जो किसी अन्य रुद्राक्ष से भिन्ध है जैसे कि इस रुद्राक्ष के अधिपती ग्रह से हिसाब से श्री ब्रसपती अधिश्टित है इसी कारण जो मनुश्य इसे धारन करेंगे उनकी आर्थिक अवस्था में बहुत उन्नती होगी वो चाहे नौकरी वाले हों या वेवसाई हों दूसरे कारण जिन मनुश्यों में बिना कारण भय का संचार होता है या जिन में आत्मविश्वास की कमी है और या फिर वो अंतरमुखी हों यदि इस प्रकार के लोग इस पंच मुखी रुद्राक्ष को धारन करते हैं तो उनकी मानसिक शक्ती मजबूत हो जाएगी इसके इलावा छात्र छात्राओं में पढ़ाई लिखाई में उन्नती होगी क्योंकि इस पंच मुखी रुद्राक्ष से मनुश्य का एक आगरता और मनोबल दोनों ही बढ़ते हैं इस रुद्राक्ष में एक और महत्वपून गुन है ये मनुश्यों को शारिक बिमारियों से दूर रखता है जो मनुश्य हाट अथवा ब्लड प्रिशर की बिमारियों से भुगत रहे हैं अगर वो पंच मुखी रुद्राक्ष को इस्तमाल करना शुरू कर दें तो वो महसूस करेंगे कि वो पहले से जादा सुष्थ है मेरा भी हाई ब्लड प्रिशर था और बाद में हाट की बिमारी भी हो गई इन दोनों बिमारियों को कंट्रोल में रखने के लिए नियम अनुसर दवाई का सेवन करना और साथी साथ कुछ रेस्टिक्षन को मान कर चलना भी पूरण नहीं था ये मैंने अनुभव किया इस पंच मुके रुद्राक्स माला धारन करने के बाद दो हपते के बाद मैंने धीरे धीरे अनुभव किया कि मेरा सरीर में फुर्ती आ गई मैं बिल्कुली सुस्थ हो गया इस पंच मुके रुद्राक्स में मैं दिवादी देव महादेब जी का अधिश्टान अनुभव किया हिंदू धरम के शास्त्रों के अनुसार मनुष्य का जीवन पांच चक्रों में विभाजित है ये पंच मुकी रुद्राक्ष पंचम चक्र तथा विशुद चक्रों को परिचालन करने में सहायता करता है इसी कारण पंच मुकी रुद्राक्ष वैवार करने वाले मनुष्यों में बोलने की शैली की उन्नती होती है शुब और शक्रात्मत चिंता उत्पन होती है और मानसिक भाव से प्रकर बुद्धी संपन होती है इसलिए आप ध्यान दीजिएगा जितने भी सादू हैं वो सब रुद्राक्ष धारन करते हैं इसके इलावा जब या मेडिटेशन के समय रुद्राक्ष की माला से जब करते ह मैं केमिस्ट्री में बहुत कमजोर हूँ और इतना फॉर्मूला याद नहीं कर पाती इनफेक्ट इनफेक्ट परने का मन भी नहीं करता कॉंसेंट्रेट भी नहीं हो पाता पर ये पहनने के कुछ दिनों बाद मेरे आंदर एक चेंज महसूस हुआ परहाई लिखाई को अब इनजोई करने लगी और केमिस्ट्री में मुझे 90% मार्क्स मिला जन कल्यान के विशे को ध्यान में रखकर इस बाबा भोलेनाच जी के आशिरवाद पूर्ण पंचमु की रुद्राक्ष ब्रेसलेट और माला की कीमत मात्र 2100 रुपे निर्धारित की गई है डिलिवरी चार्ज इस बिलकुल मुफ्त आप इससे डेबिट या क्रेडिट कार्ट से भी ओर्डर कर सकते हैं लॉगिंग कीजिए www.holirudraks.co.in पर और पाई 10% अत्रिक डिसकाउंट बजपन से ही मैं इंट्रोवर्ट हूँ सबसे मिलना घूमना फिरना पैट के गप्पे लड़ाना मुझे पसंद नहीं था इसके साथ मेरे लो प्रेशर के कारण बहुत कमजोर थी पापा मुझे काउंसिलिंग भी करवाये फिर भी मेरे अंदर कोई कोई भी परिवर्तन नहीं आया एक दिन मैंने टीवी में ये पंच मुखी रुद्राक्ष का कारिक्रम देखा और मैंने तुरंत ओर्डर किया मेरे अंदर एक ऐसा पॉजिटिवनिस आ गया और मैं सब तरब से अप्टुडेट हो गई ये पंच मुखी रुद्राक्ष सचमुच काम करता है अभी हम लोग कुछ कॉल एटेंड करेंगे बिल्कुल हलो हलो हम दहरा तुन से प्रदीप सर्मा बोल रहे हैं मेरे बीबी का ना हाई ब्लड प्रेसर का प्रोग्रम है दोस साल से ना डवाई चल ली है पर फिर भी कोई असर नहीं हो रहा है और टेंसन से हूँ मेंटिली बहुत ना तोट चुकी है आपको और कुछ कहने की जरूरत नहीं शर्मा जी आप भी हमारा पंच मुखी रुद्राक्ष ओर्डर करें इससे आपकी पतनी का ब्लड प्रेशर भी ठीक हो जाएगा और साथ में उनका मानसिक संतुलन भी अपनी जगा पर आ जाएगा उनको रुद्राक्ष की माला पहने के लिए कहिए शर्मा जी ये पंच मुखी ब्रेसलेट और माला अनुष्ठान द्वारा एवं शिव मंत्र द्वारा अभी मंत्रित की जा चुकी है इसलिए इसे किसी प्रकार के कोई शुद्धिकरन की आवशक्ता नहीं है हाँ सवीता जी आपका प्रश्न पूछे सवीता जी महादेव को देवताओं का देवता यूही नहीं कहा जाता उन्होंने घोर तपस्या के बाद ये शक्तियां प्राप्त की है और रुद्राक्ष की शृष्टी उनके आंसों से हुई है इसलिए इस समय जो आपके बिजनस में समस्या है वो तो दूर होगी ही और बिजनस में कहीं जादा लाब होगा इसलिए अपने पती के हाथ पर ये पंच मुखी रुद्राक्ष पहना दीजिए और आप भी रुद्राक्ष की एक माला धारन कर लीजिए बाबा भुले नाथ आपके उपर अपनी कृपा बनाए रखेंगे पंच मुखी रुद्राक्ष ब्रेसलेट और माला की कीमत मात्र 2100 रुपे निर्धारित की गई है डिलिवरी चार्जेस बिलकुल मुफ्त आप इससे डेबिट या क्रेडिट कार्ड से भी ओर्डर कर सकते हैं लॉगिंग कीजिए www.holyrudraks.co.in पर और पाई 10% अत्रिक डिसकाउंट इसके साथ पाईए एक authentication कार्ड जो इस पंच मुखी रुद्राक्ष का genuine होने का सबूत है आप लोगों में ऐसे बहुत से लोग हैं जो सुख और शांती से अपने जीवन का व्यापन कर रहे हैं ग्रह नक्षक्त्र के परिवर्तन से जिंदगी में कभी भी दुखा सकता है संकट आ सकता है इसलिए ये पंच मुखी रुद्राक्ष अपने घर ले आईए और परमेश्वर बाबा महदेव का आशिरवाद प्राप्त करें और सुख शांती से अपना जीवन व्यतित करें हर हर महादेव पती के साथ डिवोर्स होने के बाद क्या करू ना करू कुछ समझ में नहीं आ रहा था कितने मानसिक तनाओं में समय बीत रहा था क्या बताऊं एक दिन मेरे फ्रेंड ने ये पंच मुखी रुद्राक्ष माला मुझे भेट किया और मैंने भी बाबा भोलेनात का स्मरण कर इसे धारण किया कुछ दिन बाद मेरी मुलाकात सुनिल से हुई वो एक बिजनसमैन है दो महिने बाद फी प्रपोस्ड मी आज मैं सुनिल की घरवाली हूँ और उनकी बिजनस पार्टनर भी मेरे खयाल से ये सब कुछ संभव हुआ बाबा भोलेनात की आशिरवाद पुर्ण इस पंच मुखी रुद्राक्ष के कारण पंच मुखी रुद्राक्ष ब्रेसलेट और माला की कीमत मात्र 2100 रुपे निर्धारित की गई है डिलिवरी चार्ज इस बिलकुल मोग इसके साथ पाईए एक औथेंटिकेशन कार्ड जो इस पंच मुखी रुद्राक्ष का जेन्विन होने का सबूत है